हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के प्रीमिक्स में हम यहाँ पर पांच क्वेश्चंस आपके डिस्कस करेंगे हिस्ट्री से रिलेटेड एंड पर्टिकुलरली आपके गुप्ताज और वाकाटक से रिलेटेड। तो शुरुआत करते हैं आज के प्रीमिक्स की पहले क्वेश्चन के साथ कि जहां पर बात हो रही है समुद्रगुप्त जी के बारे में। अब दी गई हैं कुछ स्टेटमेंट्स, आपको बताना है इनमें से कौन सी एक स्टेटमेंट है जो कि यहाँ पर इनकरेक्ट है। पहले में कह रहे हैं अपनी पावर, अपने स्टेट की पावर को एनहांस और उसकी प्रेस्टीज को एनहांस करने के लिए इन्होंने कुमार देवी जो कि लिच्छवी क्लैन जो कि आपका नेपाल का है, उनकी प्रिंसेस से यहाँ पर शादी की। सेकंड में कह रहे हैं इन्होंने सेलिब्रेट किए अपने कॉन्क्वेस्ट बाय परफॉर्मिंग अश्वमेधा। थर्ड में कह रहे हैं कि बेसिकली जो आपके फॉरेस्ट किंगडम्स थे सेंट्रल इंडिया के, उन्हें भी इन्होंने कॉन्कर किया। तो ये तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, अगर इनमें से आपको लगता है कोई भी इनकरेक्ट नहीं है तो यहां पर आपकी डी ऑप्शन करेक्ट रहेगी। थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहां पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली अगर आपने पढ़ा हो गुप्ता एम्पायर के बारे में, उनके फैमिली ट्री से आप अगर वाकिफ हो, बहुत इजीली आप बता सकते हैं पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ही आपकी यहां पर गलत है। समुद्रगुप्त जी की माता थी कुमार देवी, जो आपके चंद्रगुप्त वन थे, उन्होंने कुमार देवी से अपने वहां पर शादी की थी ताकि अपनी पावर को वो एनहांस कर सकें। तो बेसिक से अगर हम बातें करें कि क्या बेसिक्स ऑब्जेक्टिव रहा था कि जो आपके गुप्तास थे वैश्यास बाय कास्ट उस टाइम माने जाते थे, और जो आपका ये लिच्छवी क्लैन था ये बेसिकली क्षत्रिय क्लैन था। तो वहां पर इस शादी करने का क्या औचित्य था कि लेजिटिमेसी ग्रांट करनी है, कि एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड करनी है गुप्तास को कि वो रूल कर सकते हैं। ठीक है जी, तो बेसिक्स इंफॉर्मेशन है। उसके अलावा समुद्रगुप्त जी के बारे में बात करें, चंद्रगुप्त वन के आपके ये बेटे थे, और खास बात क्या है कि ये मानते थे वॉयलेंस में, ये मानते थे policy of war and conquest में कि अपने किंगडम को बढ़ाना है, लड़ाइयां करनी है और जीतनी है और अपने किंगडम को वहां पर एक्सपैंड करना है। तो उसी के चलते काफी सारे ऐसे इंस्क्रिप्शंस हैं जहां पर इनके मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट के बारे में स्ट्रेस दिया गया है। ठीक है जी, उसके अलावा इंपॉर्टेंट चीजें, किस किस को हराया इन्होंने, फिर जो आपके नाइन नागर रूलर्स थे उन्हें हराया, जिसके चलते उनका जितना भी वहां पर साम्राज्य था गुप्ता एम्पायर में इन्होंने इनकॉर्पोरेट किया। फिर उसके अलावा जो आपके अताविका राज्य थे जो कि फॉरेस्ट किंगडम हम जिन्हें कहते हैं, उन्हें वहां पर कॉन्कर किया, जिसके चलते उनके जितने भी रूलर्स थे उन्हें फोर्स किया कि वो उनके अंडर काम करें। फिर आपके अश्वमेध के बारे में बात आ जाती है जो कि काफी सिंपल स्टेटमेंट थी, आप इजीली बता सकते हैं करेक्ट है। फिर आपके उसमें उन्होंने अश्वमेध कॉइन्स भी वहां पर इशू किए, ठीक है, जिसमें आपका वो जो सीन है सेक्रीफाइस का उसे पोर्ट्रे करते दिखाया गया है ताकि उस पूरे ओकेजन को वहां पर मार्क कर सकें। उसके अलावा इन्हें अनुकंपवन के नाम से भी जाना जाता था, फुल ऑफ कंपैशन, क्योंकि इन्होंने जो बुद्धिस्ट किंग थे आपके सिलोन के मेघवर्मन, तो बेसिकली उन्हें वहां पर परमिशन ग्रांट की थी to build a monastery and rest house for the pilgrims from Ceylon at Bodh Gaya. तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि आपको पता होनी जरूरी है और किस तरीके के और टाइटल्स इन्हें मिले हैं। आगे चलते हुए एक और हम क्वेश्चन देखेंगे जिसमें समुद्रगुप्त जी के बारे में बात हो रही होगी। ठीक है जी, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
आ गया है वाकाटक डायनेस्टी के ऊपर क्वेश्चन। अब यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन कौन स्टेटमेंट्स यहाँ पर आपकी करेक्ट हैं। दो स्टेटमेंट्स हैं, सिंपल सी बात कर रहे हैं। सबसे पहली स्टेटमेंट बहुत सिंपल सा फैक्ट पूछा जा रहा है, कौन फाउंडर था, क्या वो विंध्य शक्ति जी थे, बताइए करेक्ट है या नहीं। और सेकंड में कह रहे हैं जो आपका नगरधन सीलिंग्स हैं जो कि ब्रह्मी स्क्रिप्ट में थी, रिसेंटली डिस्कवर हुई हैं महाराष्ट्र में, तो उसमें आपकी हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन मिली है वाकाटक डायनेस्टी की। तो आपको बताना है क्या ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं या नहीं। तो एक आपकी करंट अफेयर ओरिएंटेड स्टेटमेंट और एक बिल्कुल ही आपकी फैक्चुअल स्टेटमेंट है। थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहां पर मार्क कीजिए। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए पहली स्टेटमेंट बहुत इजीली आप बता सकते हैं, वाकाटक डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, विंध्य शक्ति जी। और सेकंड स्टेटमेंट भी यहाँ पर आपकी बिल्कुल करेक्ट है, जिसके चलते आपकी सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। तो बेसिकली अगर हम बात करें वाकाटक पूरे इस एम्पायर के बारे में, तो आपका इंडियन सब कॉन्टिनेंट का ये एम्पायर था जो कि आपके डक्कन रीजन से ओरिजिनेट हुआ था मिड थर्ड सेंचुरी में। विंध्य शक्ति जी इसके आपके फाउंडर रहे थे, ठीक है जी। उसके अलावा अगर हम बात करें इनके बारे में, जो रिसेंटली ही एक्सकवेशन हुई है नागपुर के पास, तो रिसेंटली कब आई हुई है आपकी जैन 2020 की एक्सकवेशन है, जैन 2020 का आपका करंट अफेयर है। तो वहां पे नगरधन जो कि आपका नागपुर के पास है, तो वहां पर कुछ एविडेंस मिला है आपके वाकाटक डायनेस्टी का, और जो आपकी क्वीन प्रभावती गुप्त थी, ठीक है जी। तो बेसिकली वहां पे जो डिपिक्शन है on the of the conch on the seal, उसमें वहां पर एफिलिएशन बताया गया है इनका वैष्णव सेक्ट के साथ। तो बेसिकली जो कॉपर प्लेट वहां पर पाई गई है तो वो क्वीन प्रभावती द्वारा वहां पर इशूड मानी जा रही है, जिसमें आपके जो उनके समुद्रगुप्त थे उन्हें बताया गया है एज हर ग्रैंडफादर, और जो चंद्रगुप्त टू थे उन्हें बताया गया है एज हर फादर, ठीक है जी। और बेसिकली ये जो सीलिंग्स थी, अब यहाँ पर स्कॉलर्स का क्या मानना है कि ये किस चीज के लिए यूज की जाती थी कि ऑफिशियल रॉयल परमिशन जब इशू करनी है कैपिटल को, वहां पर जो रानी वो ऑफिशियल परमिशन इशू करेगी तब आपकी ये बेसिकली कॉपर प्लेट वहां पर वहां पर यूज की जाती थी, ठीक है जी। जो ये सीलिंग्स थी आपकी वहां पर यूज की जाती थी। तो ये सिंपल सी बातें हैं जो कि करंट अफेयर ओरिएंटेड हैं और जो कि आपको पता होनी जरूरी भी है। तो I hope आपने करेक्टली मार्क किया हो इस क्वेश्चन को। थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वाकाटक रूल के ऊपर एक और क्वेश्चन है जहां पर अब आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है कि कौन कौन सी स्टेटमेंट्स यहां पर करेक्ट हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें पहली स्टेटमेंट के बारे में, कह रहे हैं कि ये जो रूलर्स थे ये ब्राह्मण्स थे, ठीक है जी। सेकंड में कह रहे हैं कि जो ये रूल है ये एक्सटेंड हुआ मालवा रीजन से in the central India to the southern tip of the Indian peninsula. Second statement map based एक तरीके से क्वेश्चन है। तो और थर्ड में कह रहे हैं जो आपकी रॉक कट केव्स हैं जनता की, वो वाकाटक पीरियड के दौरान ही बनाई गई हैं। तो ये तीन स्टेटमेंट्स आप आपको यहाँ पर दी गई हैं, बताइए इनमें से कौन कौन स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं। तीन स्टेटमेंट्स हैं, चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए ये जो आपकी डायनेस्टी है वाकाटक डायनेस्टी है, ब्राह्मणिकल डायनेस्टी है कि इसके जो रूलर्स थे वो ब्राह्मण थे। तो पहली स्टेटमेंट तो आपकी बिल्कुल करेक्ट है, सेकंड यहां पर इनकरेक्ट है, डिस्कस करेंगे अभी। और उसके अलावा थर्ड आपकी बिल्कुल करेक्ट है, उसी के चलते यहां पर फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट हुई, तो आपकी बी जो ऑप्शन है वो यहां पर करेक्ट ऑप्शन है। तो बेसिक सी बातें कर लेते हैं। तो बेसिकली जो आपका जो ये पूरा रीजन है वाकाटक डायनेस्टी का जो पूरा रीजन है एक्सटेंड हुआ from the southern edges of the Malwa and Gujarat in the north to the Tungabhadra river in the south as well as from the Arabian Sea in the west to the edges of the Chhattisgarh in the east. तो ये रहा आपका जो पर्पल रीजन के साथ यहाँ पर शेडेड रीजन है, ठीक है जी, ये रहा आपका वाकाटक डायनेस्टी का रीजन। तो इस तरीके से जितने भी इंपॉर्टेंट किंगडम्स रहे हैं, अब उनसे रिलेटेड मैप बेस्ड क्वेश्चन भी आपको पूछ लिया जा सकता है कि जी आपको कुछ वहां पर फिजिकल फीचर्स दे दिए गए हों स्टेटमेंट में कि ये इस रिवर से लेके इस रिवर तक था, कुछ मेजर मेजर चीजें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी गई हो, तो वहां से भी आपकी नॉलेज वहां पर टेस्ट की जा सकती है। तो ये एग्जैक्ट आपकी बेसिक से हम कह सकते हैं ये आपका मैप है जिसमें आपको ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है यहाँ पर। उसके अलावा यहाँ पर जब आपकी ये ब्राह्मणिकल सोसाइटीज थी तो डेफिनेटली जितने भी ब्राह्मणिकल आपके इस तरीके के रिचुअल्स रहते हैं तो वो सभी चीज़ें आपकी यहाँ पर परफॉर्म की गई थी, ठीक है जी। और ये आपके माने जाते हैं किस लिए, for having been patrons of art, architecture and literature. काफ़ी इन्होंने काम भी किया। और जो आपकी बुद्धिस्ट कट, जो आपकी ये रॉक कट बुद्धिस्ट विहार्स और चैत्यस ऑफ अजंता केव्स हैं, जो कि एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, तो ये किसके दौरान बनाएगी, हरिसेना, जो कि वाकाटक एम्पायर थे, तो उनके साम्राज्य के दौरान यहाँ पर तैयार की गई थी, ठीक है जी। तो ये सिंपल सी स्टेटमेंट थी, तो आई होप आपने करेक्टली मार्क किया है इस क्वेश्चन को। फोर्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कुछ स्टेटमेंट्स आई हैं गुप्ता पीरियड से रिलेटेड, दोबारा से गुप्ता पीरियड के ऊपर आ गए हैं। दी गई हैं तीन स्टेटमेंट्स, आपको बताना है यहाँ पर कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं। पहली में कह रहे हैं कि जो आपके सिविल और क्रिमिनल लॉज थे क्लियरली डिमार्केट किए गए थे during the period for the first time. Second में कह रहे हैं जो आपका बुद्धिज्म था वो आपका basically that it was provided with more royal patronage during this period than that of Mauryan and Kushan empires. और फिर कह रहे हैं थर्ड स्टेटमेंट में कि जो आपके समुद्रगुप्त थे, हमने पहले स्टेटमेंट बात की, टाइटल्स के बारे में पता होना जरूरी है कि इन्हें यहां पर विक्रमादित्य का टाइटल दिया गया था। तो ये आपकी तीन स्टेटमेंट्स हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहां पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपकी पहली स्टेटमेंट ही करेक्ट है कि जो आपके बुद्धिस्ट, जो हम कह सकते हैं पूरे बुद्धिज्म का जो रिलीजन है, इतना ज़्यादा हम वो नहीं कह सकते इसे रॉयल पैट्रोनेज यहाँ पर प्रोवाइड किया गया पर्टिकुलरली गुप्ता पीरियड के दौरान, ठीक है जी। डिस्कस कर लेते हैं। तो वही हमने जैसे बात की, फाहिन ने भी अपने जितने भी वहाँ पर उनका जो डॉक्यूमेंटेशन की गई थी उन्होंने उन्होंने बताया क्या फ्लरिशिंग स्टेट थी बुद्धिज्म की, साथ के साथ जो सोशल स्ट्रक्चर था इंडियन सोसाइटी का उसके बारे में उन्होंने पूरा बताया। बट एज सच कोई रॉयल पेट्रोनेज बुद्धिज्म को रिसीव नहीं हुआ ड्यूरिंग द गुप्ता पीरियड, ठीक है जी। फिर उसके अलावा अगर हम बात करें चंद्रगुप्त टू, अब उन्होंने यहाँ पर अज्यूम किया था विक्रमादित्य का टाइटल। समुद्रगुप्त जी को माना जाता था नेपोलियन ऑफ इंडिया, क्योंकि उनकी इतनी ज़्यादा मिलिट्री सक्सेसेस रही हैं, इतने ज़्यादा उन्होंने वॉर और कॉन्क्वेस्ट किए हैं जिस जो हमने डिस्कस भी किए, तो इसलिए उन्हें नेपोलियन ऑफ इंडिया हिस्टोरियंस वहाँ पर वो एक नाम देते हैं, ठीक है जी।
उसके अलावा अगर हम देखें जो आपका गुप्ता एम्पायर था, बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पर गेन कर लेते हैं। एंशिएंट इंडियन एम्पायर है, एग्जिस्ट करता है आपका fourth century C to the six century C, और बेसिकली यहाँ पर जो आपका इंडियन सब कॉन्टिनेंट है काफी हद तक इन्होंने कवर किया था इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, और इसे गोल्डन एज ऑफ इंडिया भी माना जाता है हिस्टोरियंस द्वारा। ठीक है जी, तो श्री गुप्ता द्वारा यहाँ पर इसकी स्थापना की गई थी और ये आपके लिए कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि पता होनी जरूरी है। तो काफी सिंपल सा टॉपिक था, एज सच आपके दो ही किंगडम्स के बारे में यहाँ पर बात की गई थी जो कि आपका सिलेबस बताया गया था पहले ही आपको इस लेक्चर के लिए। तो आई होप आपने इस सभी क्वेश्चन अच्छे से यहाँ पर मार्क किए हों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उसके अलावा ये आपके लिए कुछ और इन्फॉर्मेशन है जो कि आप अपने नोट्स में कंपाइल कर सकते हैं, जो आपको PDF प्रोवाइड की जाएगी, वहां पर आप इसे देख सकते हैं। ठीक है जी, फिर बात आती है फिफ्थ क्वेश्चन के बारे में। अब आपके वहां पर बात हो रही है वत्सगुल्मा ब्रांच ऑफ वाकाटक डायनेस्टी कि इससे रिलेटेड अब आप बताइए कौन कौन से रूलर्स आपके इस पर्टिकुलर ब्रांच को बिलोंग करते हैं। तो यहां पर अब आपको पांच रूलर्स दिए गए हैं, सॉरी चार रूलर्स दिए गए हैं और चार कोड्स आपको यहां पर प्रोवाइड किए गए हैं। कौन कौन है? पृथ्वी सेना, विंध्य सेना, हरि सेना एंड नरेंद्र सेना। तो ये आपको चार रूलर्स हैं, बताइए कौन कौन से आपके वत्सगुल्मा डायनेस्टी बेसिकली जो ब्रांच थी वाकाटक डायनेस्टी की, इससे कौन कौन बेसिकली यहाँ पर बिलोंग करते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिक से अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपकी सेकंड और थर्ड ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट है। तो कहानी क्या है यहां पर कि पहली बात तो विंध्य शक्ति वन आपके फाउंडर थे वाकाटक डायनेस्टी के। फिर आते हैं आपके प्रवर सेना कि उन्होंने क्या किया कि जो उनके बेटे थे विंध्य शक्ति के, तो उनकी जब डेथ होगी तो उनके चार बेटे थे जिन्होंने बेसिकली उस पूरे अंपायर को डिवाइड कर दिया और इंडिपेंडेंटली रूल करना वहां पर शुरू कर दिया सेपरेट प्रोविंसेस में। फिर उनके जो गौतमी पुत्र थे तो वो वहां पर उनकी डेथ होगी, जिसके चलते रुद्र सेना वन उन्होंने अपने ग्रैंडफादर को ही वहां पर सक्सीड किया था। ठीक है जी, किसको? प्रवर सेना को। और वहां पर उन्होंने शुरू किया और वहां से उनका नंदी वर्धन जो वो रीजन था वहां से उन्होंने रूल करना शुरू किया। फिर आया आपके Sarvasena, another son of Pravarsena, उन्होंने शुरू कर दिया वत्सगुल्मा इस पर्टिकुलर रीजन से, ये उनकी कैपिटल उन्होंने बनाई और वहां से इंडिपेंडेंटली उन्होंने रूल करना शुरू कर दिया, जिसके चलते आपकी दो वहां पर डिवाइड हो गई। तो आपकी जो नंदी वर्धन आपकी जो ब्रांच है और वत्सगुल्मा ब्रांच है, अब कौन कौन से रूलर्स थे इनमें, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आपको इस तरीके से पूछा सकता है जैसे कि हमने यहाँ पर डिस्कस भी किया। तो बेसिक सा क्वेश्चन था, आई होप आपने करेक्टली मार्क किया हो। तो ये थे आज के हमारे पांच क्वेश्चन जो कि पर्टिकुलरली आपके गुप्ताज और वाकाटक से रिलेटेड थे। कोशिश हमारी यही रहती है कि एक थोड़ा हॉलिस्टिक सा कवरेज रहे ताकि आपके मल्टीपल डायमेंशन से हम यहाँ पर क्वेश्चंस कवर कर सकें, ताकि आपका हर एक एस्पेक्ट जो भी इंपॉर्टेंट है आपको आइडिया लग सके कि हाँ इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा सकता है। तो जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए और इसी तरीके से रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए। अब कल है हमारा पॉलिटी का दिन, तो पॉलिटी में बेसिकली जो आपका सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है।
अब उससे रिलेटेड कल हम पांच क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जिसमें आपका क्या आता है, पार्लियामेंट्री सिस्टम आ गया, ठीक है जी, प्रेसिडेंशियल सिस्टम आ गया, क्या क्या रहते हैं, फेडरल सिस्टम आ गया। तो इन सभी चीज़ों से रिलेटेड हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इंटर स्टेट रिलेशन हो गए, सेंटर स्टेट रिलेशन हो गए, कुछ थोड़े बहुत आपके इमरजेंसी प्रोविजन से रिलेटेड, जो कि लक्ष्मीकांत में आपका पार्ट टू में प्रोवाइडेड भी किया गया है। तो बेसिकली जो आपके पांच क्वेश्चन रहेंगे इसी पर्टिकुलर टॉपिक से रहेंगे, तो एक बार अच्छे से रिवाइज कीजिएगा ताकि आप अच्छे से यहाँ पर आके अटेम्प्ट कर सकें। बाकी अगर आपकी कोई भी डाउट्स या क्वेरीज रहती हों किसी भी कोर्स से रिलेटेड, जैसे कि अब प्रीलिम्स अगर, अगर अगले साल के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज भी चल रही है, जहां पर आपको डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड किए जाते हैं, तो उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके डेफिनेटली चेकआउट कीजिए। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है कि प्रैक्टिस कंटिन्यूसली करते रहना है, ताकि जो आप यहाँ पर प्रिपरेशन कर रहे हैं उसका आपको फीडबैक भी मिलता रहे। ठीक है जी, so that will be all, all the very best and have a good night.